पंचतत्व सुने सबने हैं, ये कैसे काम करते हैं, क्या होता है, ये किसी को नहीं पता। और ये इस पे कोई किताब भी नहीं है। मजे की बात ये है, हमारे यहां पर पंच तत्वों को आयुर्वेद के पर्सपेक्टिव में वात पित्त कफ में डाल दिया गया है। Thank you बेटा। वात पित्त कफ के फॉर्म में डाल दिया गया है, त्रिगुण त्रिदोषों की फॉर्म में डाल दिया है, पर एग्जैक्टली पंच तत्वों का रोल कैसे प्ले होता है ये मिसिंग है। बुद्धिज्म के साथ यही पंच तत्वों का ज्ञान चाइना में गया, वहां फेंगशुई में, चाइनीज हीलिंग आर्ट्स में यूज हुआ। मेरा ये मानना है, मैंने जितनी खोज करी, जितनी डॉक्यूमेंटेशन मुझे मिली यहां भी और चाइना में भी, हांगकांग की कुछ फैमिलीज हैं जहां पर 7-7 8-8 पीढ़ी से फेंगशुई कंसल्टेंट्स हैं, और जहां वहां पर जब कोई बहुत विशेष किसी का काम होना हो तो वो यहाँ के गुरुकुल से फेंगशुई एक्सपर्ट्स को बुलाते हैं, भारत से बुलाते हैं वो फेंगशुई एक्सपर्ट्स को, और भारतीय फेंगशुई एक्सपर्ट्स को vastu shastri कहते हैं, vastu कंसल्टेंट्स कहते हैं। मेरे को जाने का मौका मिला चाइना में, बहुत रिमोट जगहों में जाने का मौका मिला। तो परंपरा है, कोई गुरुकुल से जाता है तो एक परंपरा है कि ज्ञान का आदान प्रदान होता है। आप उन्हें कोई किताब दोगे, ज्ञान दोगे, वो आपको कोई ज्ञान देंगे, ऐसा एक परंपरा है। तो उन्होंने मुझे जो प्रतीकों का रहस्य है, यानी जिन्हें हम फेंगशुई रेमेडीज कहते हैं, उसके ऊपर मुझे जो वहाँ का पांडुलिपियों की कॉपी है वो मुझे दी। मैंने चाइनीज़ ट्रांसलेटर वहीं लगा के इंग्लिश में उनको ट्रांसलेट करवाया। तो जब वो ट्रांसलेशंस मेरे पास आए तो मैं हैरान रह गया कि ये चाइनीज़ पुराण है या इंडियन पुराण है, कैसे? उसमें लिखा हुआ कि लाफिंग बुद्धा धन आकर्षित करता है, फेंगशुई में लिखा है ना। मैंने जब उनका डिस्क्रिप्शन पढ़ा, पेट मोटा, तीन टांग वाला बुद्धा, कहीं कहीं मेंशन है, मेंढक, तीन टांग वाला मेंढक।
मेरी हैरानी क्यों हुई मेरे दिमाग में, कुबेर की जो चर्चा की गई है हमारे पुराणों में, हरी चमड़ी, मेढक जैसी आंखें, भारी शरीर, तीन टांग, तो ये या तो हमने कॉपी मारा है। अब ये तो सारी दुनिया जानती है कि कॉपी करने में कौन माहिर है, हम लोग या चाइना। तब मुझे रियलाइज होना शुरू हुआ, मैंने जितनी फेंगशुई की रेमेडीज हैं, फिशेस, जो ज्योतिष वाले लोग कौन हैं? हाँ। मीन राशि का सिंबल क्या है? मीन का अर्थ ही क्या है? उच्च का ग्रह कौन सा होता है उसमें? दिशा कौन सी होती है? एक्वेरियम कहां कहते हैं वो रखने के लिए? South east. क्या हुआ ये? डेकोरेटिव फिश फॉर डेकोरेशन, शुक्र हो गया। फिश मीन राशि, दिशा शुक्र की दिशा। मैंने उनको डिकोड किया तो खोदा खादी करते, बठिंडा से होना, हम लोग खोदू प्रवृत्ति के लोग होते हैं, रेतीला इलाका रहा है ना, तो सारी जिंदगी खोदा खादी में निकल जाती है, तो हमारे जीन्स में है खोदा खादी। मैंने फेंगशुई का अर्थ क्या होता है? फेंग यानी फेंग यानी हवा, शुई यानी वाटर। पाली भाषा में बुद्धिस्ट इसे पौन पानी कहते हैं। पौन यानी पवन, पानी यानी पानी, हवा पानी भी कहते हैं हमारे, जलवायु भी कहते हैं, कहते हैं कि नहीं कहते? हाँ। तो बुद्धिस्ट मॉन्क जिस बात को जलवायु कहते थे, जिसको पौन पानी कहते थे, जिसको हवा पानी कहते थे, वो वहां जाके क्या हो गया? ये बुद्धिज्म के साथ मरम भेदन, मरम भेदन, मर्मा स्थान, केरला में आज भी मर्मा मसाज होती है। सेंसिटिव पॉइंट्स इन बॉडी, तो नाड़ियों के सेंसिटिव पॉइंट मेरिडियंस के, ये एक्यूपंचर बना। और मजे की बात है वो मेड इन चाइना हो गया, अब हिंदुस्तान में आ रहा है या आया या विश्व भर में फैला। मूल रूप से दक्षिण की विधा है मरम भेदन, और vastu Shastra में है भूमर्म वेधन, यानी भूमि में कुछ लगाना। क्या लगाना? कुतुब मीनार के अंदर एक अशोका पिलर लगा हुआ है, देखा है आपने? उसका एलॉय क्या है वो अच्छे से पता नहीं पड़ा अभी तक, मेट्रोलॉजिकल प्रॉपर्टीज उसकी पूरी तरह डिफाइन नहीं हुई। और सबसे ज्यादा सेंसिटिव जोन कौन सा है भूकंप के लिए? मेहरोली इज, तो क्या बोलते हैं उसे? हाँ, सेस्मिक जोन, बहुत सेंसिटिव है। पिछले करीब 1,500-2,000 साल से तो कुछ हुआ नहीं, क्योंकि वो भूमरम वेधन का प्रयोग कर रखा है। लॉजिक समझ में आ रहा है? बॉम्बियन वो क्या बुद्धा प्रतिमाएं अफगानिस्तान में वो तोड़ी गई। जिस दिन तोड़ी, मैंने कहा ये नाश हो गया इनका, अब ये गया मामला, क्योंकि वो सिर्फ बुद्ध की प्रतिमाएं नहीं थी, वो स्टेबलाइज करने का एक तरीका था वहां के बिहेवियरल पैटर्न्स को, क्योंकि वहां से जो भी रिवर्स का फ्लो, झेलम और वो जो सिंधु नदी वो लग जाती है, उनका फ्लो दक्षिण में होने के कारण वहां के व्यवहार जो हैं वो बहुत एब्रप्ट हो रखे हैं। उसको बैलेंस करने के लिए भूमरम वेधन की विधियों का प्रयोग किया गया था, क्योंकि प्राचीन समय में ये जो शास्त्र था ये सिर्फ राज परिवार के लोग सीखते थे, ये ज्योतिष का हिस्सा नहीं है। वास्तुशास्त्र जो राजा का छोटा भाई होता था वो सीखता था, इसलिए ये रहस्यमय विधा है, किताबों में नहीं है। बहुत कुछ नहीं है किताबों में। किताबों जो प्रचलित vastu का ज्ञान मिलता है वो जो प्रजा के लिए था, ये वो ज्ञान मिलता है। मैं आपको एक बड़े मजे की चीज बताता हूं। सभी vastu वाले कहते हैं कि रसोई साउथ ईस्ट में होनी चाहिए, और हिंदुस्तान में एक भी पैलेस में साउथ ईस्ट में रसोई नहीं है। तो क्या vastu नहीं अप्लाई किया?
और वो राज परिवार जो आज तक जिंदा है, कुछ तो खत्म ही हो गए, जिनकी पीढ़ियां बनी रही, महाराजा गायकवाड़ बड़ौदा वाले भले वो विदेश में जाके सेटल हो गए, महाराजा पटियाला का परिवार, सिंधियास, बहुत सारे ऐसे राज परिवार हैं जो बने रहे। अगर परिप्रेक्ष्य बदल भी गए, राजपाट खत्म हो गया, तो वो किसी और फॉर्म में रूलर बने ही रहे। किसी के यहां साउथ ईस्ट में रसोई नहीं है, तो इसका अर्थ है दो प्रकार का vastu होता है, एक राजा के लिए, एक प्रजा के लिए। किसी भी पैलेस में सेंट्रल कोर्टयार्ड ओपन नहीं है, किसी भी पैलेस में। और जहां सेंट्रल कोर्टयार्ड जिसे ब्रह्मस्थान कहते हैं, अगर उसको खुला छोड़ दिया जाए तो गुलाम पैदा होते हैं। जितने भी आर्किटेक्चर में गूगल करके देखिएगा, जिस आर्किटेक्चर में सेंट्रल कोर्टयार्ड ओपन है, ब्रह्मा का स्थान ओपन है, वो सभी के सभी कंट्रीज ब्रिटिशर्स ने रूल किए। और ब्रिटेन में सेंट्रल कोर्टयार्ड कहीं भी ओपन नहीं है। यह है vastu. इसको समझने के लिए आपको प्रैक्टिकल केस स्टडीज के अलावा कहीं सोचना नहीं है। इस सारे का जो उद्गम हुआ, जो डेवलप हुआ, उसका मूल आधार क्या है? वो पंच तत्वों पर आधारित है। ये सारे जितने नियमावली बनी, फिर कैसे करना है, क्या करना है, बहुत सारे vastu वालों ने, हालांकि ब्रह्मस्थान खुला रखना है ऐसा शास्त्र में कहीं नहीं लिखा हुआ, पता नहीं कहां से परिपाटी चली कि जी नहीं बीच में तो खाली होना चाहिए। बर्बाद ही हो गए वो इंडस्ट्रियलिस्ट जिनके घर ऐसे बना दिए, बर्बाद। मुझे ध्यान में है अंबाला में एक परिवार था, उनके यहाँ कोई साउथ इंडिया से vastu वाले आए, उन्होंने सेंट्रल कोर्टयार्ड बने हुए घर में तोड़वा के बनवा दिया, फूड प्रोसेसिंग यूनिट उनका, कई सारी मिलें उनकी। कनाडा में अकाउंटेंट की नौकरी कर रहे हैं आज। क्योंकि प्रजा के लिए हम जो भी सिस्टम रहे, जो उस समय के कारण रहे, आज मैं ये मानता हूं कि जो भी कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है, जो कोई किसी जगह में शीर्षस्थ स्थान पर बैठा है, उसके लिए तो रूल राजा वाले ही लगेंगे। प्रजा वाला vastu मुझे सीखना पड़ा, क्योंकि यहां कोई फैक्ट्री लगा रहा था, 100, 200, 500 एकड़ की फैक्ट्री लगा रहा था, तो उनकी वो कॉलोनीज भी बनानी थी उनके एम्प्लॉयज के लिए, लेबर के लिए। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप ये vastu कर दो। मैंने कहा मैं नहीं करूंगा, क्योंकि मैं इसका vastu कर दूंगा तो कल को ये भी फैक्ट्री लगा लेगा, चॉइस तुम्हारी है क्या करवाना है, ये तुम लोकल vastu वाले से करवाओ।
वो जो बोले ब्रह्मस्थान खाली करना है, साउथ ईस्ट में, वो एज it is कर देना, क्योंकि कुछ नहीं होने वाला इनका। ये ताज जिंदगी तुम्हारे लिए काम करते रहेंगे। मेरे को मत कहो, क्योंकि मेरे से होता ही नहीं जो काम, मैं कैसे करूंगा। डिफरेंस समझ रहे हैं? पर ये डिफरेंशिएशन पकड़ में आए आपको, उसका एक मजबूत आधार होना चाहिए, और वो मजबूत आधार है।